Om Shri गणेशाय नमः my friends. तो आज हम एक कलेक्टिव रीडिंग करने जा रहे हैं फॉर October Month Capricorn यानी मकर राशि के लिए। तो Capricorn सबसे पहले हम करेंगे एक आपके लिए जॉब रीडिंग और फिर उसके बाद हम लव एंड रिलेशनशिप पे करेंगे। एंड लास्ट में हम देखेंगे कि हम एंजल आपसे क्या कहना चाहते हैं, क्या डिवाइन गाइडेंस वो आपको दे रहे हैं। और एक और बात, अगर आप लोगों ने अब तक मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को SUBSCRIBE करें because it's a new channel. तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। और एनर्जी ज़रूर क्लेम करिएगा कुछ भी अगर आपसे मैच होता है, और अगर आपसे कुछ भी रेजोनेट नहीं करता है तो प्लीज़ उसको इग्नोर कीजिएगा। तो हम स्टार्ट करते हैं। हमने पहले से ही डेक बिछा रखा है आपके लिए। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे जॉब रीडिंग से। तो जॉब रीडिंग में सबसे पहला आया है द माइज़र। कभी आप मे बी आपको आप बहुत सारे एफर्ट्स कर रहे हैं, बहुत मेहनत करी है आपने पिछले टाइम में, अगर सितंबर मंथ तक भी, और आपको ऐसा लग रहा है कि आपको आपके मेहनत का रिवॉर्ड नहीं मिल रहा है या कुछ इस तरह से अगर आपको फील हो रहा है, तो प्लीज़ आप थोड़ा सा ऐसा फील मत करिए फॉर नेक्स्ट मंथ। और आपको लग रहा है कि मैं आगे बढ़ूँ कि पीछे जाऊँ, आप स्टक सा फील कर रहे हैं अपनी जॉब में, आपको लग रहा है कि मैं ये कहाँ फंस गया हूँ, मुझे मतलब जैसा आपके साथ रेजोनेट करें, this is for everyone. तो जैसा आपको लग रहा है कि मैं भाई अगली जॉब चेंज करूँ, मैं ये कौन सी जॉब में फंस गया हूँ, या बिज़नेस में लग रहा है कि मैंने ये प्रोजेक्ट ऐसे हैंडल किया है बट मुझे उस हिसाब से उसका रिवॉर्ड नहीं मिल रहा है, कुछ इस तरह से अगर आपको मे बी लग रहा है, बट I think आपको थोड़ा सा पेशेंट होने की ज़रूरत है। राइपनेस से पता लग रहा है कि अगर आप इसी जॉब में इसी में ही मेहनत करते रहेंगे ना, तो भगवान आपको, डिवाइन आपको ज़रूर ब्लेस करेंगे। ये जो कन्फ्यूजन वाले मोड में आप अक्टूबर में दिख रहे हैं ना, उससे थोड़ा सा बाहर आइए, क्योंकि फ्यूचर में आपके लिए ज़रूर एक अच्छा पॉजिटिव कार्ड आया है। वो आपको कहना चाहते हैं कि कहीं ना कहीं जो भी आपने अब तक मेहनत करी है ना, उसका आपको रिवॉर्ड ज़रूर मिलेगा। आप नेगेटिव मत फील करिए, आप ये मत सोचिए कि मैंने इतनी मेहनत करी फिर भी मुझे, और अगर आप दूसरों के साथ भी ऐसा कर रहे हैं ना कि किसी कोई बहुत मेहनत कर रहा है और आप उसको रिवॉर्ड रिकॉग्निशन नहीं दे रहे, तो प्लीज़ उस पर भी चेक करिए, क्योंकि ये बोथ वे हो सकता है कि आप भी हो सकता है किसी के साथ इस तरीके का बिहेव कर रहे हो। तो दोनों पर्सपेक्टिव से सोचिए और कन्फ्यूजन के मोड में मत रहिए। मतलब करी है मेहनत चाहे आपने या किसी ने, तो प्लीज़ उसका रिवॉर्ड एंड रिकॉग्निशन उसको ज़रूर दीजिए। और सेम अप्लाई होता है बिजनेस में भी। अगर पार्टनर के साथ आपको लग रहा है कि कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो उसको भी उसका दीजिए, और मे बी डिवाइन भी आपको, यूनिवर्स भी आपको तभी ब्लेस करेगा। अगला हम देखते हैं आपके पर्सनल रिलेशनशिप्स में कि उसमें आपको कैसा रहेगा। तो सबसे पहला कार्ड निकालते हैं, किंग ऑफ कप्स। तो काफ़ी पॉजिटिव कार्ड है, कहीं ना कहीं आपका सबकी तरफ बहुत ही अच्छा रहेगा, आपके मन में सबके लिए बहुत ही ज़्यादा प्यार और एक वैसी वाली फीलिंग है जो मुझे दिख रहा है। और आप काफ़ी मेहनत भी करेंगे। देखिए टेन ऑफ कप्स, बहुत ही अच्छे तीनों कार्ड्स आए हैं। तो आने वाले अक्टूबर मंथ में मुझे जो नज़र आ रहा है capricorn राशि, आप अपने रिश्ते पे अगर अब तक कुछ प्रॉब्लम्स चल रही थी, दिक्कतें थी, तो आप इस इन अक्टूबर मंथ में बहुत मेहनत करने वाले हैं अपने रिश्तों में। आपके मन में इवन आपके पार्टनर भी शायद आपकी तरफ आपके साथ सेलिब्रेशन करना चाहेंगे, आपके साथ अच्छे से इंजॉय करना चाहेंगे और आप फुल पार्टी, फुलफिलमेंट रहेगी आपकी। देखिए सबके साथ, अपने परिवार के साथ मिलकर एक बहुत ही अच्छी वाली फीलिंग आ रही है इन कार्ड्स को देख के। तो जो भी मेहनत आप कर रहे हैं उसका रिवॉर्ड अब आपको अक्टूबर में मिलेगा। आप अगर अभी तक आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस ले रहे थे, बहुत ज़्यादा मेंटली एनजाइटी में थे, तो अभी देखिए, अभी आपको आने वाले टाइम में आपका पार्टनर भी आपको बहुत प्रेफरेंस देगा, इम्पोर्टेंस देगा और आप लोग मिलकर कुछ अच्छा क्रिएट करने वाले हैं, कुछ अच्छा आने वाला है आपकी तरफ। तो बहुत ही पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं। अक्टूबर मंथ आपके लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। ओके, तो अब हम निकालेंगे डिवाइन गाइडेंस, देखते हैं डिवाइन आपसे क्या कहना चाहते हैं। डिवाइन गाइडेंस लेंगे। ओके ओके, डिवाइन आपसे क्या कहना चाहते हैं? पीसफुल रेजोल्यूशन। अभी तक अगर आपको चाहे अपने जॉब, बिजनेस, करियर में या फिर अभी अपने मनी मैटर्स में या फिर रिलेशनशिप में कुछ भी था ना मकर राशि, तो आपको एक पीसफुल रेजोल्यूशन की तरफ आप बढ़ेंगे। एक एक आप बीच का रास्ता निकालेंगे, रिकवरी। देखिए जो भी अब तक कुछ गड़बड़ थी ना, वहाँ से आप निकल के उसको रिकवरी मोड पे लेके जा रहे हैं। तो एक बहुत ही पॉजिटिव और वैसा है। और देखिए इम्प्रूविंग हेल्थ, तो अगर हेल्थ इश्यूज चल रहे थे, कुछ दिक्कतें चल रही थी, तो उसमें भी इम्प्रूवमेंट आएगी, हेल्थ में भी इम्प्रूवमेंट आएगी। तो कितने अच्छे डिवाइन आपको कितनी अच्छी गाइडेंस दे रहा है। देखिए हेल्थ में इम्प्रूवमेंट है, अगर रिलेशनशिप में प्रॉब्लम थी तो पीसफुली होगा, अगर बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम चल रही थी पार्टनर के साथ, जॉब में बॉस के या कुलीग के साथ, तो आपका शायद आपस में कुछ रेजोल्यूशन निकलेगा और शायद सभी सेक्टर्स में एक रिकवरी आएगी, कुछ पॉजिटिव ही फील होगा आपको। तो फ्रेंड्स ये थी आपकी रीडिंग capricorn. तो अगर आपको ये रीडिंग पसंद आए तो प्लीज़ इसको वीडियो में कमेंट सेक्शन में ज़रूर आप एनर्जी को क्लेम करिएगा और चैनल को प्लीज़ SUBSCRIBE करिएगा। So thank you so much for watching this. Bye bye.